योग और मेडिटेशन आपको सकारात्मक और नकारात्मक तक्तों को कंट्रोल करने की छमता देते हैं योग हर वेक्ति को बेहतर करने, बेहतर बनने और जीवन को आनंद में बनाने के लिए प्रेडित करता है यहाँ आपके सरीर को स्वस्त बनाता है और दिमाग में स्वस्त बिचार विक्सित करने में कारगर है नमस्कार दोस्तों आपका Knowledge Development Channel में स्वागत है आज हम लोग योग और मेडिटेशन के बारे में जानेंगे मेडिटेशन एक बहुत ही अच्छा एक्सरसाइज है लकवा, मांस्पेशियों, मिखीचाव, मधुमे और अस्थमा जैसे रोगों का उपचार भी संभव है मेडिटेशन का मतलवी है ध्यान में बैठना यादास्त बढ़ाने, मन मस्तिक्स को एकागर करने, आत्म विश्वास बढ़ाने और आज के प्रतियस्वर्धा, बातावरन में दवावों का सामना करने के लिए ध्यान को सक्ति महदुपून सिद्ध होती है मेडिटेशन के बहुत सारे अनुभग है, मैं कुछ पॉइंट सेयर करता हूँ सासों की गती धीमी होना, बिचार, सुन्नेता, आँखों का चिपकना, सारीरिक बदलाव, तीज परकास दिखाई देना, ध्यान के बाद के एहसास, मेडिटेशन के बिचित्र अनुभग तथा लाव है दोस्तों, कुछ लोग ध्यान में बैठते हैं, तो डर जाते हैं, कुछ लोगों को बहुत सारे आनन्द आते हैं आनन्द फिल करते हैं, किसी चीज को सोचते हैं, और हमको ध्यान में क्या सोचना चाहिए यह मैं सेयर करता हूँ, ध्यान करते वक्त सोचना बहुत होता है, लेकिन यह सोचने पर कि मैं क्यों सोच रहा हूँ, कुछ देर के लिए सोच रुख जाती है सिर्फ स्वास पर ही ध्यान दें और संकल्प कर लें, कि 20 मिनट के लिए मैं अपने दिमाग को सुन कर देना चाहता हूँ अन्तता ध्यान का अर्थ, ध्यान देना हर उस बात पर जो हमारे जीवन से जुरी है प्रनायान एवं ध्यान पर बैठने की कुछ मुद्राएं हैं, जिसमें से किसी एक में आप ध्यान लगा सकते हैं मेडिटेशन में बैठ सकते हैं, वो है सुखाशन, सिधाशन, बज़राशन आप पे डिपेंड करता है कि आप जिसमें कमफर्टेबल महसूस करें, उसमें आप स्टार्ट करें, मेडिटेशन और उमीद है कि आपको जरूर लाव होगा, आप अदुभूद चमतकार पाएंगे अपने लाइफ में स्टार्ट करें, दस मिनट, बीस मिनट, तीस मिनट, बहुत लोग दो घंटे, तिन तिन घंटे इस एक्सरसाइज को करते हैं, मेडिटेशन में बैठते हैं, ध्यान में बैठते हैं, आप अपने रूटीन के हिसाब से को अपलाई करें आईए ध्यान के लिए एक ऐसा सांत अस्थान ढूले जहां आप अलग से बैठकर निर्धारी रूप से ध्यान कर सकें, अपने लिए एक ऐसा पवित्र अस्थान बनाएं, आपके ध्यान के अभ्यास के लिए सुख़द रूँ इस वीडियो में मैं ओम उच्चारण के साथ 30 मिनट का भ्यास करूँगा, आप उसे 10 मिनट के 3 सेशन में या 15 मिनट के 2 सेशन में बाट कर भी कर सकते, आपको अगर सुरुवात में मन एकागर करने में दिकत हो तो परिशान ना हो, सुरुवात में आपका ध्यान भटकेगा उसे एकागर करें जितना हो सके, सुरुवाती दोर में थोड़ा सर भारी भारी लगेगा, फिर बाद में सब नॉर्मल हो जाएगा, आप इसका भ्यास हेड़फोन से, स्पीकर या अधर आडियो डिवाइस का यूज़ करके कर सकते हैं, आईए हमारे साथ मेडिटेशन का भ करें, अपने जीवन के और इस संसार के सुख़ समय पल को याद करें और फिल करें अबर शोर्मार करें चाहिएन तर्सटी का यूज़ कर दोद्टी छिवेगा, अबर इस से, आप स्पीकर नुर्मल विए जाहिएर के लिएएन का यूड़ को पल कर दो कि अपने भीक देज़ऊन के देख़ए हो जबर अईए पर शोर्मार लोगा, आप में आप समया और आ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर, पो कर दो कर दो कर दो, पो कर देय। लड़ा दो, लड़ा दो, लड़ा दो. झाल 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 झाल